दोस्तों ये देखिए गाए HF आप देख रहे हैं ये 40 लीटर दूद दे रही है ये वाली गाए आप देख रहे हैं और बारवे ब्यात में हैं देख सकते हैं HF गाए बारवे ब्यात में बहुत ही कम देखने को मिलती है और दोस्तों ये देखिए जितनी फीमेल काफ आप द हाइट देखिए आप अंदाजा लगा सकते हैं कि इनकी हाइट देखिए कितनी ज्यादा है और यह एवीस के सेकंड लेक्टेशन में प्रेगनेंट हो चुकी है आर्माडा से स्ट्राइकर की फीमेल काफ हैं यह और यह आप देखिए कितनी जवर्जस ग्रोथ हैं इनकी लेंथ लंबाई चोड़ाई कोई कमी नहीं दोस्तो एक उधारन आपको दे देता हूं यह यहां से आप जितने देख रहे हैं वन टू थ्री फॉर फाइव सिक्स यह जितनी भी बच्चे हैं यह सेकंड लेक्टेशन में बच्चा देने वाले हैं और पच्चिस लीटर पहल दिया है मैक्सिमम में दोनों ने तो यह कॉलिटी ब्रीट का बहुत बड़ा अंतर है और इसके बाद आप बात करें देखिए यह यह भी स्ट्राइकर की है पीमेल काफ देखिए क्या हाइट है जबर जस्त बहुत ही अल्टिमेट हाइट और यह सब प्रेगनेंट हैं कि एक नॉर्मल हाइट के इंसान थी छोटे दिखरें इस गाय के आगे तो दोस्तों यही ब्रीडिंग है यही सुधार है और मजा लीजिए ब्रीडिंग का थोड़ी सी मेहनत है दो तीन साल की यह से यह फस्लेक्टेशन की आप देखिए हाइट आपको अंदाजा लगेगा यहां खड़े होके कि कितनी हाइट है इस गाय की देखिए आप इस्ट्राइकर इस्ट्राइकर बहुत ही अल्टिमेट कॉलिटी बहुत ही अच्छी मेहनत बेतूल के फार्मर द्वारा जो की नसल दुज़ार क्या होता है यह लगबग 5-6 महीने की प्रेगनेट हो चुकी द मिलती है लेकिन जैनून रिकॉर्ड के साथ है बहार से आप खरीचते हैं तो जैनून रिकॉर्ड भी नहीं मिलते हैं यह स्ट्राइकर की है सीवन हमारे दुवारा भेजे गए थे यहां पर मद्वर्देश में नसल सुधार का गाम बहुत जोरों पर चल रहा है और आप यह देख सकते हैं एक नसल सुधार का नमूना बहुत ही अल्टिमेट क्वालिटी बहुत ही अल्टिमेट फार्म एवीज स्ट्राइकर के बच्चे हैं सारे जो की बच्चा दे चुके अब दूसरी बार फिर दे रहे हैं और यह देखिए इनकी और जो मेहनत की है इनोंने उसका रिजल्ट छे से साथ महीने के इस सारे बच्चे हैं धाई महीने से लेके इसपाइक आर्माडा और अभी जितने भी इनमें सीमल लगे हैं सिर्फ आर्माडा के लगे हैं और सभी गाये यहां से हम इस जगे को भी कवर करना चाहूंगा मैं यह कुछ एक दूबा फेलों हैं वाकी यह जितने बच्चे खड़े हैं इनके पास सब स्ट्राइकर के हैं और सब प्रेग्नेंट इनके फिर्फ दुग आई ऐसी हैं इस फार्म में बच्चों को छोड़कर जो प्रेग्नेंन नहीं हैं अधरवाीस सारे एनिमल प्रेग्नेंट हैं दोस्तों यही breeding है ऐसा काम आप भी कर सकते हैं बहुत ही बढ़िया काम देखके बहुत खुशी हुई कि हमने कुछ मेनत की मध्यबरदेश के लिए और ultimate result देखने को मिल रहे हैं उसका फाइदा एक किसान अच्छे से ले पा रहा है धन्यवाद दोस्तों आपका बहुत बहुत देखने बहुत दोस्तों आप झांपी बहुत है झांपने लिए खुजा